हलो एवरिवन वेलकम टू माई यूटूब चैनल शुब शुब बोलो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूटूब चैनल में थैंक यू सो मच धेर सरा प्यार देने के लिए और मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग कॉमेंस में मुझे बोलता है कि मे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे और आगे लेके जाए तो आज जो हम रीडिंग करने वाले हैं वो होगा कि वाट इस कमिंग नेक्स्ट ओके इन लव सिचुएशन तो हम इस रीडिंग के थ्रू चेक करेंगे कि रीसेंट पास में क्या हुआ है प्रेजेंटली क्या हो र बेखने रीडिंग फेरेंटली तो हम स्ट्रीडिंग रीडिंग हो सकता है आप सबी के साथ ये रीडिंग रीडिंग हो सकता है कुछ प्रतिशत या कुछ पोर्षनwiąद फेरेंग आपके साथ रीडिंग करे टेकित how it resonates & leave the rest beind कहा है यहाँ पर रोल्स रिवर्स हो सकता है और अपने उपर फोकस कीजिएगा क्योंकि हम लोग आपी का ओवराल जो एनरजी है वो चेक करने वाले हैं Let's see Let's see what is your current general energy Okay, okay, the magician and bottom of the deck is seven of pentacles So, एक तरह से you are manifesting, आप बहुत दिनों से कुछ manifest कर रहे हैं और बेस अबरी से उस चीज का वेट कर रहे हैं और मुझे पता नहीं किस चीज का, कुछ लोग हो सकता है पैसे के लिए, कुछ लोग हो सकता है किसी जॉब के लिए हो सकता है कुछ business में development के लिए, या job में, पैसे के development के लिए, इस तरह का चीज भी हो सकता है या फिर हो सकता है कि आपने जो अपने love जो रिष्टा है, प्यार का जो रिष्टा है, उस चीज में आपने किसी तरह का invest किया है invest बोले तो अपना time दिया, अपना care दिया, अपना प्यार दिया, अपना सब कुछ दिया उस इनसान को तो वो भी एक तरह से आपका investment हुआ, तो आपने वो दिया है और आप बेसपरी से wait कर रहे हैं एक outcome का, ओके, हो सकता है किसी इनसान का वापस आने का बहुत बेसपरी से wait कर रहे हैं और उस चीज का manifest भी कर रहे हैं उपर वाले से के ताकि जल्दी जल्दी से see, इसके नीचे night of wands, ताकि जल्दी से वो इनसान आपके जिन्दगी में भागता हुआ आ जाए so you are manifesting, you are manifesting someone back in your life along with a very passionate note in some situations उस इनसान के साथ साथ आप चाते हैं, financial stability भी आपके जिन्दगी में आए career wise भी development हो, तो सब कुछ मिला के, प्यार, पैसा, finance, every single thing आप एक तरह से manifest कर रहे हो प्यार भी, पैसा भी, career भी, सब कुछ, तो एक तरह से good life, अगर मैं बोलू, तो you are manifesting you are manifesting, but specifically, ज्यादा तर cases में you are manifesting someone back in your life with a very passionate note, okay now, हम चेक करेंगे कि recent past में क्या हुआ था, let's see, what happened in the recent past, let's see recent past में क्या हुआ था, let's see okay, we got one card 8 of swords, 6 of swords, 2 of swords and bottom of the deck is the death card I don't think के मुझे इतना ज्यादा explain करने का दरकार है, आप लोग समझदार है, आप समझ गए होंगे death card जो की एक major अरकाना है, कोई एक चीज खतम हो गया था, okay recent past में मैं जो देख रहा हूँ, एक तम वो चीज खतम हो गया और उस चीज की वज़े से खास करके आपका रिष्टा, बिकोज हम ये एक तरह से love ही reading कर रहा है, बट जो भी मेरे सामने आता जाएगा मैं बोल रहा हूँ जैसे आपके general energy में, finance का मुझे थोड़ा बहुत दिखा तो मैंने वो बोला बट ये basically love regarding ही reading है, कि क्या आने वाला है in terms of love anyways, so in the recent past मैं यहाँ पर देख रहा हूँ, आप एक तरह से mental trauma, mental jail, depression इन सब चीजों के अंदर बंदे हुए थे, बहुत बहुत एक negative situation में घिरे हुए थे और आपने क्या किया, धीरे धीरे आप आगे बरते गए, ओके, आगे बरते गए, but along with the past memories, the past traumas जो भी खराब चीज हुआ है, उस चीज को साथ में रखते हुए ही आपने एक तरह से life में आगे बरने का decision लिया आपने आपका ज्यादातर cases में आपका heart chakra blocked है, आप किसे से प्यार नहीं कर पाए, कोई नए energy को आप, क्या बोलू मैं, entertain नहीं कर पाए या उन पे भरोसा नहीं कर पाए, trust नहीं कर पाए क्योंकि आपका आखे बंदा हुआ है, आपका दिमाग सुन है और आप किसी को अभी फिलाल के लिए trust करने के लिए तैयार बिल्कुल भी नहीं है, जो कि मुझे दिकरा है सो एक तरह से past में बहुत बहुत खराब situation हो सकता है किसी ने आपको अपने जिंदगी से एक तरह से अलग कर दिया था या हो सकता है बहुत गलत वे में, बहुत negative वे में कोई रिष्टा एक दम खतम हो गया है, बहुत सारा swords energy है खास करके एक तम अलग हो गया, मतलब रिष्टा एक दूसरे से एक तम, detach एक तम अलग, death card, ओके यह absolutely खतम हो गया और 360 degree change हुआ, ऐसा हो सकता है कि आप दोनों अलग-अलग शहर में आ गए, आप अलग शहर में आ गए इस चीज़ की वज़ाए से या हो सकता है, एक दम, drastically दोनों के जिन्दगी में change आया, वो अपने रास्ते, आप अपने रास्ते, और mysterious, negative, बहुत खराब, बहुत ही खराब, ओके तो recent past में बहुत ही negative, एक situation मुझे दिख रहा है, और आपका बहुत ही tension भारा एक महौल में आप रहे थे ओके, I'm really sorry guys, मेरा हिंदी शाहिद उतना clear समझ में नहीं आ रहा होगा, बट आपको समझ आ रहा होगा कि मैं क्या बोल रहा हूँ, ओके ओके, let's see, okay, wait a minute, okay, let's see कि अभी presently क्या चल रहा है, we got one card, presently अभी क्या चल, okay, we got another card, presently situation, okay, we got the third card, presently situation में क्या चल रहा है, okay, okay, and okay, तो I can see कि अभी presently, present tense में जो situation है, हो सकता है, यह आप हो सकता है, या आपके partner हो सकता है, या दोनों ही, आप दोनों का energy ही हो सकता है, because two of cups, two of cups, four of wands and ace of swords, partnership, collaboration, okay, खास करके आप दोनों के अंदर या दोनों के energy के अंदर ही, एक clarity आते हुए मुझे दिख रहा है, because यहाँ पे major arcana ace of swords है, I think आप दोनों ने ही इस रिष्टे का जो actual value है, और सामने वाले का जो actual value है, वो समझना शुरू किया, okay, हो सकता है आपके partner ने ज्यादा, okay, उनके तरफ से ज्यादा, और हो सकता है आप दोनों का ही, take it how it resonates, जो भी आपका situation होगा, उस हिसाब से इसको लीजेगा, but definitely someone is absolutely clear about you, आपके बारे में और एक तरह से committed relationship, partnership, collaboration, soulmate किसम का energy, इन सब चीजों के बारे में बहुत बहुत ज्यादा, अभी कोई एक बहुत clear हो रहे है, okay, and someone feels like the other person is their family-like person, okay, in some situations हो सकता है, कोई आपके तरफ एक marriage proposal लेके आए, या इस बारे में सोचे, at least इस बारे में सोचे, कि हम उसको propose कर सकता है, या फिर ऐसा हो सकता है, कि वो एक तरह से मेरे family के एक member है, और मैं चाहता हूँ कि मेरे family में वो शामिल हो, okay, चाहे किसी भी रूप में, but मेरे साथ रहे, मेरे family में रहे, और हमेशा हम दोनों एक साथ रहे, okay, so this kind of energy, और साथी साथ में पैसा, I told you na, कि यहाँ पे love and पैसा, दोनों तरह का energy पहले से ही मुझे दिख रहा है, इसलिए मैंने बोला, okay, so someone is getting the clarity about the love, about the partnership, about the collaboration, and about the soulmate किसम का energy, okay, and वो ऐसा सोच रहे हैं कि आपको, इतरा से प्रोपोस किया जा सकता है, for marriage, for commitment, okay, and for being a part of their family, okay, okay, let's see, अभी future, क्या आने वाला है, what is coming next in terms of love, what is coming next in terms of love, let's see, क्या आने वाला है, प्यार के मामले में, we are connected, seven of cups, five of pentacles, and three of wands, bottom of the deck is two of swords, wow, कितना भी उपर उपर चीज़े सजा लीजिए, कितना भी, मतलब feelings हो, present tense हो, कुछ भी हो, present tense में अभी कितना भी आप feel करो, या सोचो, या आपके partner कितना भी ये सोचे के, हाँ, वो एक soulmate किसम का energy है, उसके साथ मेरा family-like situation बन सकता है, ये वो, ultimately in future I can see confusion, okay, a lot of confusion, क्यों, क्योंकि trust issues, because of this trust issues, okay, and हो सकता है किसी का heart chakra blocked है, हो सकता है आप दोनों का, या फिर आपके partner का, या फिर आपका, okay, किसी ना किसी एक का heart chakra blocked है, और that is the reason वो सामने वाले पे proper तरीके से trust नहीं कर पा रहे हैं, भरोसा नहीं कर पा रहे हैं, and they are getting very confused, उनके mind में बहुत सारा confusion है, ऐसा होगा तो क्या ऐसा होगा, ऐसा करेंगे तो क्या ऐसा होगा, क्या वो मुझे accept करेंगे, क्या वो मेरे पे trust करेंगे, क्या अभी भी वो मुझे पे trust करते हैं, क्या अभी भी वो मुझे प्यार करते हैं, a lot of thing, okay, and it will be like a waiting phase will go on, okay, आपको, अभी upcoming भी मैं देख रहा हूँ, ये waiting वाला face चलेगा, किसी एक चीज का waiting, जो मैंने थोरी दिर पहले आपका general energy में भी बोला, यहाँ पे भी ये double confirmation है, कि एक तरह से आप भी wait करेंगे, और हो सकता है आपके partner भी जो है, वो भी एक तरह से wait करेंगे for the communication, proper communication, communication हो सकता है आप दुनों के बीच में अभी भी होता है, but proper, दिल खोल के जो communication होना चाहिए, वो शायद नहीं है, या एकदम बातचीत बंद है, या हो सकता है, no contact, whatever the situation is, but someone will, someone is, someone will wait, someone will wait for the situation to get a bit improved, okay, so this waiting phase will go on, waiting phase चलेगा, अभी, बहुत ज्यादा डर, बहुत ज्यादा खौफ, बहुत ही ज्यादा negativity, अभी भी इंसान के दिमाग में आएगा, और चाहे वो आप हैं, या चाहे वो आपके partner है, आप इस इंसान पे भरोसा नहीं कर पाएंगे, और आपके partner ऐसा सोचेंगे कि शायद सामने वाला मुझ पे भ आपने, वो आपको reject करें चलेगा, ऑके, बट अगर आप उनको reject करेंगे तो वो उनके ego पे आ जाएगा, और बहुत ही ज्यादा वो defensive बन जाएगे, ऑके, तो future में अभी waiting phase चलेगा, आप दोनों का ही, आप भी wait करेंगे, वो सामने वाला भी wait करेगा, एक दूसरे के actions के लि and मैं आप दोनों को ही, मुझे नहीं पता, cross watchers अगर आप देख रहे हो, और जो भी मेरे viewers है, प्लीज अपने heart चक्रा पे काम कीजिए, आप लोगों का heart चक्रा शायद अभी blocked है, जिनके साथ ये reading resonate करता है, मैं उन्हीं को बोल रहा हूँ, अगर बाकियों के साथ resonate नहीं करत तो हो सकता ये आपका reading नहीं है, प्लीज जितना तक reading resonate करता है, या जितना percentage reading resonate करता है, उतना तक ही आपका energy है, उतना तक ही लीजेगा इस reading को, let's see signs, okay, so fire signs, Aries Leo Sagittarius, earth signs, Taurus Virgo Capricorn and heavy water signs, Cancer Pisces Scorpio, fire signs, earth signs and heavy water signs, okay, let's see, universe की तरफ से आप लोगों के लिए इस situation में क्या guidance या message है, let's see, क्या guidance या message है, universe की तरफ से आप लोगों के लिए इस situation में, okay, so universe की तरफ से आप लोगों के लिए एक ही guidance है, जितना हो सकता है, इस negativity से या negative situation से और अगर आपको लगता है कि वो इनसान negative है, उनसे दूर जाईए, okay, या negative situation से बाहर निकलिए, okay, अगर आप confused है, अगर आपको intuitively if you are feeling, कि it's a very negative situation, मुझे जितना भी हो, मुझे clarity नहीं मिल रहा है, जितना भी मैं कोशिश करूँ, मैं उतना proper तरीके से इन पे trust नहीं कर सकता या कर सकती, अगर आपको लग रहा है कि मैं पहले जैसा प्यार इस इनसान से feel नहीं कर पा रहा हूँ, या उतना प्यार मैं इस इनसान को पहले जैसा नहीं कर सकता या कर सकती, please आप लोग आगे बरो अपने life में, आपको बहुत अच्छे partners मिलेंगे, हो सकता है universe ने कुछ अच्छा ही आपके बारे में सोच के रखा है, मैं जितना easily ये चीज बोल रहा हूँ, हो सकता है उतना easily ये चीज होता नहीं है normally, बट आपको धीरे-दीरे आगे बढ़ना होगा, भले ही past memories के साथ या past memories के बगएर, बट आपको confusion से बाहर आना होगा, थोरी दर पहले ही मैंने बोला आपके heart chakra पे काम कीजिए, heart chakra meditation कीजिए, या फिर अपने हाथों को इस तरह से रफ करके, अपने heart chakra पे ऐसे touch करवाईए, ताकि वो energize हो सके, आपके energy से, और अगर ये भी नहीं, अगर आप इतना भी नहीं करेंगे, तो फिर हो सकता है कि कोई भी जिसको भी आप मानते हैं, इश्वर हो सकता है, अल्ला हो सकता है, जिनको भी आप मानते हैं, या अगर मंदिर जाते हैं, मस्जीर जाते हैं, चर्च जाते हैं, जहां पे भी आपको मन लगे, उस तरह का spiritual जगाउपे जाईए, और आपको शांती मिलेगा, आपको positivity मिलेगा, और आपको एक तरह से साहस मिलेगा, कि इस तरह का negative situation से आप बाहर निकल सको, in some situations हो सकता है संक्रांत के बाद, मकर संक्रांत के बाद energies में changes आए, आपके partner के सोच में, उनके thoughts में, उनके behavior में भी काफी सारा changes आए, तो उस time का energy हम लोग तब देखेंगे, बढ़ फिलहाल के लिए अभी जो मैं देख रहा हूँ, आप खुद भी negative situation के अंदर है, negative mindset के अंदर है, आपके partner भी है, तो प्लीज आप इस चीज से बाहर निकलिए, यही आपके लिए guidance है, and confused मत रहिए, सब ठीक हो जाएगा, हर इंसान खराब नहीं होता, और मेरे साथ हमेशा बने रहिएगा, so thank you so much for watching this video, we'll see you in the next video, तब तक के लिए, please take care of yourself.